नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. हरियाणा में कोरोना संक्रमण की गति धीमी पड़ती जा रही है। अब हर रोज प्रदेश में 50 के करीब केस सामने आ रहे हैं। सोमवार को भी प्रदेश में चौवन केस मिले और 10 लोगों की मौत हो गई। वहीं 117 लोगों ने कोरोना को मात दी, जिसके बाद एक्टिव केस की बात करें तो 1113 रह गए हैं और रिकवरी दर अट्ठानवे दशमलव छह दो प्रतिशत पर पहुँच गई है। अब तक पिचानवे लाख नौ हजार सात सौ अस्सी लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाई जा चुकी है। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने हरियाणा में पंचायत चुनाव में महिलाओं को 50 फीसदी आरक्षण देने में खामी के खिलाफ एक याचिका पर जल्द सुनवाई की अर्जी को खारिज कर दिया है। हाईकोर्ट में दायर याचिका अर्जी में बताया गया है कि उसके द्वारा दायर याचिका में पंचायत चुनाव में महिलाओं को 50 फीसदी आरक्षण देने संबंधी संशोधन में कई खामियां थी, जिसे चुनौती दी गई है। पंचायती राज एक्ट में संशोधन के जरिए पंचायत चुनाव में महिलाओं के लिए पचास प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई है। हाईकोर्ट ने इस याचिका पर हरियाणा सरकार को जनवरी महीने में नोटिस जारी कर जवाब तलब किया था। इस मामले में कोरोना के चलते सुनवाई 20 अगस्त को होनी है। अर्जी में कोर्ट को बताया गया है कि सरकार जल्दी पंचायत चुनाव करवाने के मूड में है। स्थानीय सेना भर्ती रोहतक कार्यालय के भर्ती निदेशक कर्नल रतनदीप खान ने बताया कि महिला सेना पुलिस की भर्ती के लिए ऑनलाइन पंजीकरण जारी है। भर्ती रैली के लिए ऑनलाइन पंजीकरण अनिवार्य है, जो आगामी 20 जुलाई 2021 तक खुला रहेगा। इस भर्ती के लिए 1 अक्टूबर 2000 से 1 अप्रैल 2004 के मध्य जन्मे अभ्यर्थी पात्र होंगे। यह भर्ती रैलियां अंबाला, लखनऊ, बेलगांव, पुणे एवं शिलोंग में आयोजित की जाएंगी। उन्होंने बताया कि ऑनलाइन पंजीकरण में असुविधा होने पर अभ्यर्थी सेना भर्ती कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। गर्मी से तप रहे उत्तर भारत के लिए राहत की खबर है। मानसून विभाग के मुताबिक दिल्ली समेत बारिश के लिए तरस रहे हिस्सों में 10 जुलाई तक मानसून पहुंच जाएगा। दिल्ली में पिछले 15 साल में इस बार मानसून सबसे लेट पहुंचेगा। मौसम विभाग के मुताबिक मानसून के पश्चिमी यूपी के बचे हिस्सों, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान के कुछ और इलाकों के साथ साथ दिल्ली में 10 जुलाई के आसपास आगे बढ़ने की संभावना है। इससे देश के मध्य और नॉर्थ वेस्ट इलाके में बारिश होगी। तीस जून तक पूर्वी राजस्थान, दिल्ली, पंजाब और चंडीगढ़ के कुछ हिस्सों को छोड़कर मानसून पूरे देश में फैल चुका है। हालांकि मानसून रेखा बाड़मेर, भीलवाड़ा, धौलपुर, अलीगढ़, मेरठ, अंबाला और अमृतसर में दो हफ्ते से अटकी हुई है। आमतौर पर 8 जुलाई तक मानसून पूरे देश में छा जाता है। मौसम आधारित कृषि सलाह की बात माने तो खरीफ फसलों, सब्जियों व फलदार पौधों में यदि आवश्यक हो तो किसान भाई तभी सिंचाई करें। अगले तीन दिनों में यदि पानी उपलब्ध हो तो धान की पौध की रोपाई सुबह व साय ही करें तथा बारिश आने पर पौध की रोपाई जारी रखें। नरमा, कपास व अन्य फसलों में स्प्रे करते समय बदलते मौसम का ध्यान अवश्य रखें। ग्वार, बाजरा आदि फसलों की बिजाई के लिए उत्तम किस्मों के प्रमाणित बीजों का प्रबंध करें तथा खेतों को तैयार करें ताकि अच्छी बारिश होने पर बिजाई की जा सके। वहीं मानसून की बारिश की संभावना को देखते हुए हरियाणा सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त नर्सरी या फिर विश्वविद्यालय के उद्यान विभाग की नर्सरी से उत्तम किस्मों के फलदार पौधों को लेकर अपने खेतों में अवश्य लगाएं।
पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने एक याचिका पर सुनवाई करते हुए हरियाणा सरकार के उस आदेश पर रोक लगा दी है, जिसके तहत सरकार ने आदेश जारी कर सरकारी स्कूलों में दाखिलों में स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट की अनिवार्यता खत्म कर दी थी। सरकार के आदेश के तहत सभी निजी स्कूलों को पंद्रह दिन के भीतर ऑनलाइन एसएलसी जारी करने का निर्देश दिया है। हाईकोर्ट ने यह आदेश सर्व हरियाणा प्राइवेट स्कूल ट्रस्ट जिला हिसार द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए जारी किया। याचिका में हरियाणा शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव, जिला शिक्षा अधिकारी हिसार समेत ज़िले के दर्जनों सरकारी स्कूलों को प्रतिवादी बनाया है। याचिका में हरियाणा सरकार द्वारा 15 जून को जारी उस आदेश को रद्द करने की मांग की थी, जिसके तहत दाखिलों में स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट की अनिवार्यता खत्म कर दी थी। हरियाणा स्कूल शिक्षा विभाग ने सुपर हंड्रेड कार्यक्रम के अंतर्गत बैच 2021-23 के लिए विद्यार्थियों के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आरंभ कर दिए हैं, जो कि 10 जुलाई 2021 तक रजिस्ट्रेशन लिंक खुला रहेगा। इस बारे में जानकारी देते हुए शिक्षा विभाग के प्रवक्ता ने बताया कि जिन विद्यार्थियों ने राजकीय स्कूलों से कक्षा दसवीं पास की है तथा वर्तमान में राजकीय स्कूलों में ग्यारहवीं कक्षा में विज्ञान संकाय पढ़ रहे हैं, ऐसे विद्यार्थी ही बैच दो हज़ार इक्कीस तेईस के लिए पात्र होंगे। उन्होंने बताया कि विभाग की ओर से राज्य के सभी शिक्षा अधिकारियों को निर्देश जारी कर दिए गए हैं कि विद्यार्थियों का ऑनलाइन लिंक पर रजिस्ट्रेशन करते समय यह ध्यान रखा जाए कि संबंधित विद्यार्थी नीट 2023 के लिए निर्धारित नियम पूरे करता हो। महज 12 साल की उम्र से पहलवानी यानी रेसलिंग के गुर सीखने वाली हरियाणा की सीमा बिस्ला ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है। सीमा महिला कुश्ती के 50 किलो वर्ग भार कैटेगरी में ओलंपिक में अपना दमखम दिखाएँगी। वहीं इससे पहले वे कॉमनवेल्थ और एशियाड नेशनल कुश्ती प्रतियोगिताओं में भी मेडल दिलवा चुकी हैं। वहीं अब तक टोक्यो के लिए हरियाणा से उनतीस खिलाड़ियों ने क्वालिफाई किया है। रोहतक से बॉक्सर अमित पंघाल और कुश्ती में सीमा बिस्ला जैसी कई महिला पहलवानों ने भी पचास किलो वर्ग भार में कैटेगरी में क्वालिफाई किया है। रोहतक के छोटे से गाँव गुढ़ाल में उन्नीस सौ तिरानवे में जन्मी सीमा अपने पाँच भाई बहनों में सबसे छोटी है। हरियाणा स्कूल शिक्षा विभाग ने राज्य के सभी निजी स्कूलों को अपनी प्रबंधन सूचना प्रणाली यानी एमआईएस को अपडेट करने के निर्देश जारी किए हैं ताकि स्कूलों में दाखिल बच्चों की सही जानकारी उपलब्ध हो सके। शिक्षा विभाग के प्रवक्ता ने बताया कि राज्य के निजी स्कूलों में गत वर्ष उनतीस लाख विद्यार्थी दाखिल थे, जिनमें से अभी तक सत्रह लाख ही उनके द्वारा एमआईएस पर अपडेट किए जा चुके हैं। उन्होंने बताया कि विभाग द्वारा एमआईएस सभी सरकारी और निजी स्कूलों के विद्यार्थियों के लिए है, जिसके माध्यम से हर बच्चे के दाखिले की गतिविधि का पता चल जाता है, क्योंकि इसमें हर विद्यार्थी को यूनिक स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन नंबर यानी एसआरएन नंबर दिया गया है। उन्होंने बताया कि निजी स्कूल विद्यार्थियों को पोर्टल पर तीव्र गति से अपडेट नहीं कर रहे हैं, जबकि इसका अधिकार स्कूलों के पास ही है और विद्यार्थियों को स्कूल के लॉगिन से ही पोर्टल कर अपडेट किया जा सकता है।
हरियाणा भाजपा के वरिष्ठ नेता व पूर्व मंत्री प्रोफेसर रामविलास शर्मा ने रेल मंत्री पीयूष गोयल को पत्र लिखकर चरखी दादरी से अलवर वाया महेंद्रगढ़ नारनौल रेल मार्ग से जोड़ने की मांग की है। रामविलास शर्मा ने पत्र में मांग की है कि उनके विधानसभा महेंद्रगढ़ के लोगों की समय समय पर मांग रही है कि यह क्षेत्र सैनिक बाहुल्य क्षेत्र है, जिसमें भारी संख्या में सैनिक व अर्धसैनिक सेना में रहकर देश की सेवा कर रहे हैं। साथ ही महेंद्रगढ़ जिला शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बड़ा हब है, जहाँ पर दूसरे प्रदेशों व हरियाणा के अलग अलग जिलों से बच्चे एवं युवा शिक्षा ग्रहण करने के लिए आते और जाते रहते हैं। इसलिए लोगों की सुविधा के लिए दादरी से अलवर वाया महेंद्रगढ़ नारनौल रेल मार्ग से जुड़ने के लिए रेलवे लाइन का सर्वे करवाकर इस क्षेत्र को रेलवे लाइन से जोड़ा जाए। महेंद्रगढ़ ज़िले के नारनौल शहर में निजामपुर रोड स्थित हैफेड ऑयल मिल में गत एक जून को लगी आग में नया मोड़ सामने आया है। पुलिस की जाँच में हैफेड ऑयल मिल के कर्मचारी एवं अधिकारी संदेह के घेरे में आ गए हैं। पुलिस जाँच अधिकारी ने उक्त आगजनी को नियतन यानी जानबूझकर साजिश के तहत आग लगाना माना है। इस मामले में सोमवार दोपहर सिटी थाना में एक एफआईआर दर्ज की गई है, जिसमें षड्यंत्र की धाराएँ लगाई गई हैं। इस मुकदमे से उन चर्चाओं को बल मिला है कि तेल मिल में घोटाला करने के उद्देश्य से आग लगाई गई है। जानकारी के मुताबिक एक जून की देर शाम करीब सात बजे हैफेड ऑयल मिल में भीषण आग लग गई थी। आग इतनी भयंकर फैली हुई थी कि उसे काबू करने के लिए नारनौल फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ कम पड़ गई थी और महेंद्रगढ़, दादरी एवं रेवाड़ी से फायर ब्रिगेड बुलानी पड़ी। बीस घंटे बाद भी आग सुलग रही थी। हरियाणा कांग्रेस में चल रही कलह तेज हो गई है। संगठन में परिवर्तन की मांग करने वाले हुड्डा गुट के विधायक एक बार फिर दिल्ली पहुँच गए हैं। यहाँ वह महासचिव के सी वेणुगोपाल शर्मा से मुलाकात कर रहे हैं। वेणुगोपाल से मिलने वालों में मोहम्मद इलियास, आफ्ताब अहमद, भारत भूषण बत्रा, बलबीर सिंह, बी एल सैनी, कुलदीप वत्स, शकुंतला खटक, अमित सियाग, सुरेंद्र पवार, इंदुराज नरवाल, धर्म सिंह छोकर और नीरज शर्मा शामिल हैं। दूसरी तरफ़ हरियाणा के पूर्व मंत्री किरण चौधरी भी के सी वेणुगोपाल शर्मा से मिलने पहुँची। इससे पहले सभी विधायक, नेता प्रतिपक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा निवास पर इकट्ठा हुए। यहाँ पर विचार विमर्श करने के बाद के सी वेणुगोपाल शर्मा से मिलने कांग्रेस दफ्तर गए। बता दें कि बीती एक जुलाई को ही ये विधायक दिल्ली में ही पार्टी प्रभारी विवेक बंसल से मिले थे। इस मुलाकात में उन्होंने दिल की बात रखी थी। पार्टी प्रभारी से मुलाकात के बाद हुड्डा समर्थक एक नेता ने कहा कि हरियाणा कांग्रेस में अब नेतृत्व परिवर्तन की ज़रूरत है। हमारा मानना है कि हुड्डा की अगुवाई में ही भाजपा की सरकार को ज़्यादा कारगर ढंग से चुनौती दी जा सकती है और कांग्रेस मज़बूत हो सकती है। हरियाणा सरकार कोरोना की संभावित तीसरी लहर को ध्यान में रखते हुए किसी तरह का रिस्क लेने के मूड में दिखाई नहीं दे रही है। इसलिए सरकार ने लॉकडाउन को 12 जुलाई तक बढ़ा दिया है। सरकार ने लॉकडाउन बढ़ाने के साथ ही लोगों को कई तरह की छूट भी दी है। राज्य में दुकानें अब सुबह नौ बजे से लेकर रात आठ बजे तक खोली जा सकती हैं। सरकार ने जिम और खेल स्टेडियम भी खोल दिए हैं। सरकार के नए नियमों से बाजारों में दुकानदार खुश नज़र आ रहे हैं, क्योंकि लगभग पहले की तरह ही बिना किसी रोक टोक के दुकानें खोलने का आदेश मिल चुका है।
अगर आप दसवीं पास हैं तो आपके लिए पोस्ट ऑफिस में नौकरी करने का सुनहरा अवसर है। भारतीय डाक विभाग ने बिहार पोस्ट सर्किल में ग्रामीण डाक सेवकों की भर्ती के लिए लगभग 2000 पोस्ट यानी 1940 आवेदन मांगे हैं। विभाग ने 27 अप्रैल 2021 को आवेदन शुरू किए थे, जिनकी अंतिम तारीख 26 मई 2021 थी, लेकिन अब आवेदनकर्ता 14 जुलाई 2021 तक आवेदन कर सकते हैं। आधिकारिक वेबसाइट पर जारी नोटिस के अनुसार अब 30 जून से लेकर 14 जुलाई 2021 तक आवेदन विंडो खोल दी गई है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार को किसी भी मान्यता प्राप्त स्कूल शिक्षा बोर्ड से दसवीं पास होना आवश्यक है। आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की उम्र 27 अप्रैल 2021 तक 18 साल से लेकर 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड गुरुग्राम ने वरिष्ठ बागवानी अधिकारी, उप निदेशक, बागवानी अधिकारी, उप प्रबंध निदेशक के पदों पर भर्ती के लिए नोटिस जारी किया है। इच्छुक व योग्य उम्मीदवार जो इन पदों पर आवेदन करना चाहते हैं, उनसे अनुरोध है कि इस सरकारी रोजगार में आवेदन करने से पहले सारी जानकारियां ले लें, उसके बाद ही अपनी योग्यता के अनुसार आवेदन करें। आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि 24 अगस्त 2021 तय की गई है। उम्मीदवार की अधिकतम आयु 40 वर्ष तक होनी चाहिए। नोटिफिकेशन के अनुसार प्रकाशित गवर्नमेंट जॉब में सैलरी पैंतीस हजार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हजार चार सौ रुपये पर मंथ तय की गई है। दिल्ली एनसीआर में सोमवार की शाम भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। शुरुआती जांच में रिक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता तीन दशमलव सात मापी गई है। भूकंप का केंद्र हरियाणा के झज्जर में था। रात दस बजकर छत्तीस मिनट सत्तावन सेकंड पर भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप की गहराई पाँच किलोमीटर अंदर बताई जा रही है। भूकंप से जानमाल के किसी नुकसान की कोई खबर अभी तक सामने नहीं आई है।